Jai Hind दोस्तों, मैं Nirbhay आपका एक बार फिर से टेक Fully चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि malloc function आखिर क्या होता है सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर, जो कि आपका Dynamic memory allocation के लिए यूज़ होता है। तो दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने आपको malloc function से रिलेटिव सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ाई थी। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि malloc function का यूज़ करके आप किस प्रकार से रन टाइम पर मेमोरी को क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि malloc function को आप किस प्रकार से प्रोग्राम में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, बिना किसी बर्बादी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कमेंट दी हुई है, देन मैं लिख रहा हूँ हैश इंक्लूड और S T D I O dot H, क्योंकि मुझे जो है ना प्रिंट एफ और स्कैन एफ जो हमारे दो function होते हैं उनको इंक्लूड करना है अपने प्रोग्राम में। देन हमें malloc function का भी यूज़ करना है। तो malloc function मैंने आपको बताया था एक हेडर फाइल के अंदर होता है जिसका नाम होता है alloc dot h। पर अब ध्यान देने वाली बात यहाँ पर यह है कि जो मैं कंपाइलर यूज़ करने वाला हूँ वो पुराना कंपाइलर नहीं है। पुराने कंपाइलर के हिसाब से alloc dot h एकदम सही है, पर अभी जो मैं यूज़ करूँगा वो होगा हमारा GCC कंपाइलर। तो आप जब GCC कंपाइलर की बात करेंगे तो वहाँ पर आपको यूज़ करना होगा स्टैंडर्ड लाइब्रेरी हेडर फाइल का, यानी कि S T D L I B dot H का। ठीक है, तो मैं alloc dot h की जगह लिखूंगा S T D L I B dot H। ठीक है, तो यहाँ पर मैं नीचे गया, एक और इंक्लूड किया मैंने, hash include standard library dot H header file. Then यहाँ पर मैं वॉइड मेन या इंट मेन कोई भी एक मेन मेथड बना लेता हूँ। ठीक है, मेन मेथड की मैंने यहाँ पर बॉडी ले ली और अब हमें क्या करना है कि यहाँ पर मैं एक, मैं चाहता हूँ कि हम रन टाइम पर इंटीजर लें यूजर से और जितने यूजर इंटीजर दे उसी हिसाब से हम रन टाइम पर उसकी मेमोरी को एलोकेट करें। ठीक है, हम, हम ये नहीं करेंगे कि हमने आ, चार इंटीजर बना लिए और हम चार बार इनपुट ले रहे हैं, तो हम चार ही बार ले पाएंगे इनपुट क्योंकि हमारे पास चार ही वेरिएबल है। हम ऐसा कुछ करेंगे कि हम जितनी बार चाहें उतनी बार यूजर से इनपुट लें इंटीजर टाइप के नंबर के, और उतनी बार हमारा मेमोरी में स्पेस बनता चला जाए, यानी कि हम डायनामिक मेमोरी बना रहे हैं जो कि हमारे रन टाइम पर क्रिएट होगी। सो उसके लिए सबसे पहले, क्योंकि आपको पता है malloc जो function होता है ना हमारा, वो वॉइड पॉइंटर या फिर नल को रिटर्न करता है, तो उसको हम किस में होल्ड करते हैं, उसको हम होल्ड करते हैं एक पॉइंटर में। तो सबसे पहले हमें एक पॉइंटर चाहिए, तो हम p नाम से एक पॉइंटर बना लेते हैं, ठीक है, जो कि आपका इंटीजर टाइप का एड्रेस को होल्ड कर सकता है। तो नंबर इनपुट कराने के लिए भी हमें एक वेरिएबल चाहिए, तो उसका नाम हम नम रख लेते हैं, जो कि हमें बताएगा कि इतने नंबर हम यूजर से इनपुट लेने वाले हैं। देन हमें लूप का भी यूज़ करना है, क्योंकि हमें मल्टीपल टाइम इनपुट लेना है, तो मल्टीपल टाइम बार बार चलाने के लिए हमें क्या यूज़ करना पड़ता है, हम यूज़ करते हैं लूप का। तो हम यहाँ पर लूप के लिए हम आई नाम से एक वेरिएबल ले लेते हैं, ठीक है। तो हम ये तीन वेरिएबल यहाँ पर डिक्लेयर करते हैं। देन हम एक printf मेथड या function का यूज़ करते हैं, जिसके अंदर हम लिख देते हैं एंटर आप बताइए कि आप कितने नंबर एंटर करना चाहते हैं, तो हम ये मैसेज डिस्प्ले करेंगे। देन हम स्कैनएफ में इनपुट ले लेंगे। तो कितने नंबर इनपुट कराने हैं, इसके लिए हमने कौन सा वेरिएबल लिया, हमने लिया नम नाम से वेरिएबल, तो हम लिखेंगे नम। अब क्योंकि हमें इनपुट चाहिए तो हम इसके आगे लिखेंगे एम्परसेंड, क्योंकि हमारा ये स्कैनएफ का function है। देन सेमीकोलन लगाएंगे। आपको लिखना है सबसे पहले तो मेथड का नेम या function का नेम, जो कि आपका malloc है। अब malloc का सिंटैक्स आपका बोलता है कि malloc के अंदर जो होता है वो आपका साइज जाता है, ठीक है। तो अभी हम क्या चाहते हैं, malloc का साइज चाहते हैं। तो अगर हम यहाँ लिख देंगे दस, ठीक है, तो ये क्या करेगा, दस बाइट का एक ब्लॉक बना देगा। अगर हम यहाँ लिख देंगे बीस, तो ये बीस बाइट का ब्लॉक बना देगा। यानी कि ये फिर से वही बात होगी, ये डायनेमिक तो हुआ नहीं ना, ये तो फिर से वही बात होगी कि हमने बीस बाइट का दे दिया। तो भाई अगर वो बंदा सामने वाला चाह रहा है कि हमें तीस बाइट की जरूरत चाहिए, तो ये तीस बाइट में कन्वर्ट होगा ही नहीं। तो ऐसे में हमने क्या किया कि हमने ऊपर जो एक इनपुट लिया ना नंबर, उसको हम यहाँ पर एंटर कराएंगे। देन हमें इंटीजर साइज के यानी कि टू बाइट का ब्लॉक बनाना है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे साइज ऑफ ऑपरेटर और इसके अंदर हम इंट को लिख देंगे। ये सब मैंने आपको सिंटैक्स बताया अपनी पिछली वीडियो में, अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरी पिछली वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है कि इंट जो है ना, साइज ऑफ इंट ऑपरेटर, ये रिटर्न करेगा टू, क्योंकि इंटीजर का जो बाइट में साइज होता है वो होता है पर टू बाइट। देन अब सपोज कीजिए ऊपर से आपने नंबर इनपुट किया, इनपुट किया आपने थ्री, तो यहाँ पर आएगा नीचे थ्री इंटू टू, क्योंकि इंटीजर है तो ये स्पेस बनाएगा सिक्स बाइट का, यानी कि आप सिक्स बाइट के अंदर टोटल तीन इंटीजर को इनपुट करा सकते हैं। अब क्योंकि malloc आपको कुछ ना कुछ तो रिटर्न करेगा तो उसको आपको होल्ड कराना पड़ेगा, तो होल्ड कराने के लिए हमने लिया है पॉइंटर, पॉइंटर के अंदर हमारी वैल्यू चली जाएगी। अब बात ये आती है कि malloc जो होता है वो हमारा वॉइड पॉइंटर को रिटर्न करता है, तो पी जो है वो आपका इंटीजर की तरीके से डिक्लेयर हुआ है, तो आपको यहाँ पे इंटीजर में सबसे पहले इसे टाइप कास्ट करना है। तो टाइप कास्ट करना आपको आता होगा इंट, और यहाँ लिखना है आपको एस्ट्रिक, बस आपको इतना ही करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको सेमीकोलन को लगा देना है। अब बात ये आती है कि ये वॉइड पॉइंटर ना अगर रिटर्न करे, यानी कि मेमोरी ना बनाए तो क्या करेगा, यानी कि आपके अगर हीप में मेमोरी में स्पेस ही ना हो तो वो क्या रिटर्न करता है, वो रिटर्न करता है आपका नल को। तो हम एक बार चेक जरूर कराएंगे, इफ पॉइंटर जो है वो अगर आपका नल है, ठीक है, तो आपको प्रिंट कर देना है कि आपकी जो स्पेस है वो अवेलेबल नहीं है। और साथ में अगर आप यहाँ जाएंगे तो ये प्रोग्राम तो वापस चल जाएगा ना, तो इसको प्रोग्राम को भी आपको टर्मिनेट करना है कि अगर स्पेस नहीं है तो भाई प्रोग्राम यहीं कहीं बंद हो जाए, तो आप उसके लिए एग्जिट का यूज़ कर सकते हैं। एग्जिट आपका एक मेथड है, इसके अंदर आप बंद कर सकते हैं एज ए ट्रू पास, और अगर ये यहाँ पर कंपाइलर पहुंचेगा तो आपका प्रोग्राम उधर ही टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। और अगर नल नहीं मिलता है तो आपको फॉर लूप का यूज़ करना है, यानी कि आपको बार बार जितने नंबर चाहता है यूज़र उतने इनपुट चाहिए इंटीजर टाइप के। तो आप करते हैं फॉर, फॉर के लिए हमने आई वेरिएबल लिया जिसको हम जीरो से इनिशियलाइज करते हैं, आई को लेस देन करते हैं नंबर तक, यानी कि नंबर तक हमें चलाना है, जितना भी नंबर हमारा होगा इनपुट में, देन हम आई प्लस प्लस कर देते हैं। फॉर की बॉडी में जाने के बाद हम प्रिंट एफ दे सकते हैं दोबारा से। देन यहाँ पर हमें स्कैन एफ का use करना है। स्कैन एफ क्यों? क्योंकि हमें इंटीजर चाहिए। इंटीजर में आपको फॉर्मेट स्पेसिफाई परसेंटेज डी लगाना है क्योंकि आपको इंटीजर टाइप का इनपुट चाहिए। देन अब इनपुट किस में लेंगे आप? पहले आप क्या करते थे, अगर आपको एरे में चाहिए तो आप एरे का लोकेशन देते थे, आपको वेरिएबल में चाहिए आप वेरिएबल का नाम दे देते। यहाँ पर आपको कहाँ चाहिए? आपको चाहिए जो malloc ने आपका स्पेस क्रिएट किया है उसके अंदर इनपुट चाहिए। तो malloc क्या करता है, जब अगर ये रिटर्न करेगा ना वॉइड पॉइंटर को, तो वो जो पॉइंटर होगा आपका पहले वाला जो लोकेशन होगा ना, जो malloc ने रिटर्न किया बॉक्स, उसका पहला लोकेशन का एड्रेस सेंड करता है। तो आपको यहाँ पर पॉइंटर अर्थमेटिक यूज करना पड़ेगा, जो कि मैंने आपको अपनी पुरानी वीडियो में बताया था। आपको अगर वो नहीं आता तो आप मेरी पुरानी वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि आपको इनपुट कराना है p प्लस आई के अंदर। अब ये लाइन आपको समझनी पड़ेगी। अब ये क्या है, देखिए p के अंदर सपोज कीजिए आपका malloc द्वारा बनाया गए बॉक्स का पहले का एड्रेस है, जो कि है आपका 1000। अब 1000 के बाद अब जब इंटीजर यूज करेंगे तो malloc किस तरीके से लोकेशन बनाते हैं, वो बनाएगा 1001, 1002, 1003, कुछ इस प्रकार से कंटिन्यूअस बॉक्स आपके बनाता है एक एक बाइट के। और इंटीजर के लिए क्या चाहिए, इंटीजर के लिए चाहिए आपके दो बाइट, यानी कि 100, 101, यहाँ एक इनपुट आएगा, 1002, 1003, यहाँ आपका एक इंटीजर नंबर आएगा। तो ऐसे में आप क्या करेंगे कि आई जो है वो आपका इंटीजर टाइप का है, ठीक है, और आई की वैल्यू फिलहाल जीरो है। पॉइंटर में अगर जीरो जुड़ता है तो वो उसी लोकेशन पर रहेगा, यानी कि इस ही लोकेशन पर रहेगा, ठीक है। अब यहाँ आई की वैल्यू वन हो जाएगी, तो यानी कि वो इंटीजर के हिसाब से बढ़ेगा। अब क्योंकि इंटीजर आपका टू बाइट का होता है तो वो दो स्पेस को आगे बढ़ाएगा, यानी कि इन दो स्पेस को यूज करेगा। इसी हिसाब से फिर ये आगे बढ़ेगा, जब टू वैल्यू जाएगी तो one zero zero four and one zero zero five इसकी अगली लोकेशन होगी जिसके अंदर ये इनपुट लेगा, ठीक है। अगर आपको अभी भी कंफ्यूजन हो रहा है ना तो आपको पॉइंटर अर्थमेटिक पढ़ने पड़ेंगे, जो कि मैंने अपनी वीडियोस में बताया हूँ, तो आप उनको देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने malloc की उस लोकेशन पे इनपुट ले लिया है। अब हमें क्या करना है कि अगर हमने इनपुट ले लिया है तो हम इसको आउटपुट भी करना चाहेंगे, तो हम इस फॉर लूप को कॉपी कर लेंगे और यहाँ नीचे जाकर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब हमें क्योंकि इनपुट नहीं चाहिए तो हम इस स्कैनएफ को हटा देते हैं। अब हमें आउटपुट देना है, तो अगर हम आउटपुट देना चाहते हैं तो हम इस प्रिंट एफ को क्लियर करते हैं पहले, इसके अंदर डबल कोट्स लगाते हैं और यहाँ परसेंटेज डी देते हैं क्योंकि हमें इंटीजर डिस्प्ले करना है और स्पेस दिखे तो इसलिए हम इसमें एस्केप सीक्वेंस कैरेक्टर टैब को यूज़ कर लेते हैं ताकि स्पेस आपका बना रहे। और अब आपको प्रिंट करना है तो प्रिंट भी आप उसी प्रकार से करेंगे उस लोकेशन की वैल्यू। तो वो लोकेशन क्या है, पी प्लस जो भी आपकी आई वाली वैल्यू है, मतलब लोकेशन चलेगा। अब आपको पता है पॉइंटर अगर आप ये बिना स्ट्रिक के लिखते हैं ना तो वो सिर्फ एड्रेस प्रिंट करता है, और अगर आपको उस एड्रेस के अंदर की वैल्यू चाहिए तो आपको यहाँ पर इसे इंडायरेक्शनल ऑपरेटर के अंदर लिखना पड़ता है। तो आप यहाँ पर इंडायरेक्शनल ऑपरेटर लगाएंगे एक पैरेंथेसिस के साथ, तो ये क्या करेगा कि जो भी लोकेशन पे आपका पॉइंटर होगा उस लोकेशन की वैल्यू को प्रिंट कर देगा। तो एक बार हम इसे सेव करके कंपाइल कर लेते हैं। तो सबसे पहले बोल रहा है enter the number of integer to be continued, तो आप कितने इंटीजर टाइप करना चाहते हैं ये उतनी ही स्पेस आपके सामने बना देगा। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पर सिक्स इंटीजर टाइप करना, तो सिक्स लिखकर मैं एंटर कर देता हूँ। तो ये बोलता है पहला नंबर आप टाइप कर दीजिए, तो मैं यहाँ पर फाइव टाइप कर देता हूँ।
अब आप पहले आप बात समझिए कि जैसे ही मैंने यहाँ पर सिक्स इनपुट किया था ना, तो malloc ने क्या किया, सिक्स इंटू टू जो इंट का साइज था, यानी कि ट्वेल्व बाइट का एक बॉक्स बना दिया जिसके अंदर आपके सिक्स इंटीजर स्टोर हो सकते हैं, ठीक है। पर वो इनिशियलाइज नहीं हुए, तो उस समय उनके अंदर क्या है, उनके अंदर है गार्बेज वैल्यू। तो यहाँ पर वो गार्बेज वैल्यू को दोबारा से अपडेट मार रहा है, तो फाइव चला गया, ठीक है, सिक्स चला गया, फोर गया, थ्री गया, टू गया, वन गया। एंटर करते हैं तो ये सारे रिटर्न हो जाएंगे five six four three two one, यानी कि आपका malloc function एक तरीके से सही से काम कर रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो में कहीं भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे बेझिझक पूछ सकते हैं। बस याद रखिएगा ये वीडियो तभी आपको समझ में नहीं आएगी जब आपने malloc function नहीं पढ़े होंगे, जब आपने वॉइड पॉइंटर नहीं पता होगा आपको, जब आपको नल के बारे में नहीं जानकारी होगी, या फिर आपने पॉइंटर अर्थमेटिक नहीं पढ़े होंगे, या फिर आपको पॉइंटर ही नहीं आते होंगे। तो बस यही आपके कारण हो सकता है जो आपको नहीं समझ में आया होगा। बाकी मैंने कोशिश की आपको एकदम सही से समझाने की। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर इस चैनल पर नहीं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।